जम्मू कश्मीर में जल्द ही असेंबली के इलेक्शन करवाए जाएंगे। किसकी सरकार बनेगी ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। चलिए हम आम जनता से भी पूछेंगे कि आने वाले assembly elections में वो किस राजनीतिक पार्टी को वोट डालेंगे। सर, आपका नाम?
मेरा नाम अमित लुथरा है।
अमित जी, आने वाले assembly elections में आप किस पार्टी को सपोर्ट करेंगे, कौन सी राजनीतिक पार्टी को सपोर्ट कर रहे हैं?
देखो, जम्मू कश्मीर की अगर किसी ने आवाज़ उठाई है आज तक तो बीजेपी ही है, ठीक है ना। तो आज इस टाइम तो सेंटर में भी बीजेपी की सरकार है और जम्मू की जितनी बुलंद आवाज़ बीजेपी की पार्टी को जो इनके वर्कर या बाकी जो लीडरान उठा सकते हैं, उतना मैं कहूँगा कोई भी नहीं उठा सकते हैं, क्योंकि सारी उम्र कांग्रेस ने भी यहाँ पे सरकारें बनाई है और जम्मू की आप डेवलपमेंट देख सकते हो, कहाँ पे गलियों में, नालियों में, बाज़ारों में, सड़कें, कहीं भी कोई डेवलपमेंट देखने का नामो निशान नहीं मिला। अब सेंटर में भी है बीजेपी की सरकार, तो जम्मू कश्मीर में भी अगर आ जाएगी तो फंड्स की भी बिल्कुल कमी नहीं रहेगी और हमारे जम्मू कश्मीर का विकास दिन ब दिन बढ़ता ही जाएगा और जो हमारे नौजवानों को जो कमी है पेशी हैं वो सारी उनकी पूरी हो जाएंगी।
सेंटर में भी भाजपा की सरकार है, मगर आप बेरोजगारी देख रहे हो हमारे जम्मू कश्मीर स्टेट में, ऐसे क्या कहना है?
देखो, बेरोज़गारी की वजह ये भी है कि जो आप कह रहे हैं मैं बिल्कुल आपसे सहमत हूँ। बेसिकली सरकार इसलिए कहते हैं कि सरकार कोई नुमाइंदगा हमारा होगा जो आगे उन तक हमारी आवाज़ उठाए, तो हम उसे उसके लिए सरकार चुनते हैं कि इसको हमने चुना है तो ये हमारी आवाज़ उठाएगा। इस टाइम हम अपनी दुख तकलीफ किसे सुनाएंगे? गवर्नर साहब भी हमारे हैं, पर उन्होंने बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। सरकार बनेगी तो जो हमारी और जो कमी पेशी हैं, जो मैंने आपको पहले भी कहा कि बड़ी कमी पेशी हैं हमारी जगह पे, हमारे नौजवानों नौकरियों की बेरोज़गारी है और बड़ी हैं, डेली वर्कर हमारे हैं, कोई उठाने वाला कोई आवाज़ निकलेगी तो उसके बाद इन सभी का काम भी तो बनेगा।
मैम, आपका नाम?
Pooja Kapoor, I am president to Residency Road Traders Association.
Ma'am, आने वाले assembly elections में आप किस पार्टी को वोट देंगे?
सर बेसिकली ऐसा है कि जो अभी राइट now काम हो रहा है गवर्नमेंट का, जैसे बीजेपी गवर्नमेंट जब से आई है, I think कि जो काम ऑल ओवर india हुआ है that is commendable. मतलब हम लोगों को काम किया हुआ ग्राउंड पे दिखता है। अभी मेरे मतलब कुछ फ्रेंड्स हैं, they were out of India, वो india में वापस आए हैं काफ़ी सालों के बाद जॉब से, he settled in Chandigarh, he had also visited Jammu. तो even he was telling me कि मतलब we have seen that change in the government. लेकिन as far as business is concern, आपको पता है businessman has to be with the ruling party. हम लोगों को तो जहाँ पे बेनिफिट मिलेगा, जो सरकार बिजनेस की मतलब जो दर्द समझेगी, जो हम लोगों को सपोर्ट करेगी, obviously we are going to be by that government.
Ma'am, GST, नोटबंदी, बेरोजगारी को लेके आप तब भी बीजेपी को सपोर्ट कर रहे हो, इसका खास कारण क्या रहा?
सर बेसिकली देखो, किसी भी चीज़ को स्ट्रीमलाइन करना हो, हम लोगों को पहले हम लोग बहुत क्रिप करते थे कि हम लोग वैट पे करते हैं, हम लोग टैक्सेस पे करते हैं, बहुत बिजनेस पीपल हैं वो अंडर the table काम कर रहे हैं, वो टैक्स में रजिस्टर्ड नहीं है और अनरजिस्टर्ड काम कर रहे हैं। लेकिन अब जो सख्ती हुई है उसकी वजह से सब काम जो है वो स्ट्रीमलाइन पे आया।
हम लोग कहेंगे कि हम लोग एट पार हो जाएं विद the western countries, हमारे यहाँ पे डेवलपमेंट भी हो, लेकिन हम पैसे नहीं दें, हम सब कुछ फ्री लें। फ्री लेंगे तो फिर वही 2-3% जो टैक्स पेयर्स हैं उन्हीं के पैसे जो हैं वो सर्कुलेट होंगे। तो why not कि सब उस क्लब में आएँ, पे करें और इकट्ठे हम अपनी जो कंट्री है उसको आगे बढ़ाएं। उसमें कोई गलत बात नहीं है, मुझे तो नहीं लगती।
सर, आपका नाम?
जंग बहादुर शर्मा।
सर, आने वाले assembly elections में आप किस पार्टी को सपोर्ट करेंगे?
ये आपका ऐसा एक पेचीदा सा प्रश्न है जो हर एक इंसान का अपना व्यू हो सकता है। उसके लिए मैं भी आज़ाद हिंदुस्तान में आज़ाद हूँ, तो मुझे भी अपना व्यू रखने का पूरा पूरा हक है और वोट डालने का उससे ज़्यादा भी हक है। लेकिन बदकिस्मती से इस रूलिंग गवर्नमेंट ने आज हिंदुस्तान की जनता को वहाँ खड़ा कर दिया है, मजबूरी बन गई है आप वोट डालने के लिए एक चुनी हुई सरकार को। क्यों? क्योंकि इन लोगों ने बड़ी ही होशियारी के साथ महंगाई के जो नज़रिया था, जो महंगाई बढ़ती जा रही है, उसकी अटेंशन कन्वर्ट करने के लिए हिंदू मुस्लिम करके रख दिया। हर एक जगह, हर एक मोहल्ला, हर एक बाज़ार, हर एक सोसाइटी में हिंदू मुस्लिम, हिंदू मुस्लिम। आज इन्होंने होशियारी से लोगों का ध्यान महंगाई में ना जाए, मंदिर में मस्जिद का झंडा लगा देते हैं, मस्जिद में नमाज पढ़ने की बजाय अपना हनुमान चालीसा पढ़वा देते हैं। क्यों? कि अगर हमारी जनता इकट्ठी हो गई, उन्होंने महंगाई देखी, उन्होंने अपना ये जिसको भ्रष्टाचार बोलते हैं वो देखा, तो इनको वो नहीं डालेंगे। उस एनर्जी को कन्वर्ट करके इन्होंने सारी एनर्जी लगा दी है मंदिर मस्जिद में। तो नो डाउट ये आने वाली इलेक्शन में इसका क्रेडिट ले सकते हैं, क्योंकि सच में हमारी हिंदुस्तान की जनता, जो आप ही के मीडिया के आंकड़े बताते हैं, 70% लोग इलिटरेट हैं, अनपढ़ हैं, वो वही देखते हैं जो टीवी बताता है। तो इन्होंने होशियारी के साथ टीवी सारा कैप्चर करके रख लिया है। टीवी तो ताड़ियाँ भी जा रहा है मोदी को, किस बात की ताड़ियाँ ये कोई नहीं जानता, बज रही हैं तो बज रही हैं।
इसका मतलब आप सपोर्ट कांग्रेस आई को कर रहे हैं।
नहीं, कांग्रेस एक हमारे पास ऑप्शन नहीं है। हमारे पास ऑप्शन है इनके अपोजिट जो पैरेलल लाइन में खड़ा होगा। हमारे पास ऑप्शन है जिसका विजन वास्ट होगा। हमारे पास ऑप्शन है जो हिंदू मुस्लिम को छोड़ के देश की तरक्की की बात करेगा। हमारे पास ऑप्शन है जो भ्रष्टाचार का मुक्त का नारा देते थे, जो सच में इम्प्लीमेंट करेगा। जो ये हमारे बताते थे कि हम आपको 21वीं सदी में वहाँ लेके जाएंगे, वो विजन लेके आएगा, हम उसको वोट डालेंगे। एक कांग्रेस हमारे पास सिर्फ ऑप्शन नहीं रह गया, हमारे पास ऑप्शन है जो इनके पैरेलल आकर के इनको बेटर शो करके हम लोगों का दिल जीतेगा और हमारी जो मुसीबतें हैं वो दफ्तरों में हल होंगी, हमारी जो रिक्वायरमेंट्स है वो रूलिंग गवर्नमेंट से हल होंगी, हम उनको वोट देंगे।
मगर देखा जाए आम पब्लिक ना ही तो कांग्रेस से खुश है ना ही भाजपा से खुश है।
नहीं, कांग्रेस है कहाँ? कांग्रेस तो सीमित हो गई दो राज्यों में, ये उनको भी खा जाएंगे। उसको एक जो हमारा प्रेसिडेंट है उसको पप्पू उन्होंने शो करके फ्लॉप कर दिया। ये इनकी बड़ी समझदारी थी, उसको फेल कैसे की इन्होंने, वो बेटर जानते हैं। तो हमारे पास अब ऑप्शन क्या है? हमारे पास ऑप्शन है जो इनके पैरेलल अच्छी सोच लेके पार्टी आएगी, जो जो कहेगी वो निभाएगी, जो हिंदू मुस्लिम नहीं करेगी। मैं समझता हूँ कि मैं एक अपनी बात नहीं कर रहा, जो एक पढ़ा लिखा समझ बूझ वाला इंसान है वो इनके अगेंस्ट वोट उनको डालना पसंद करेगा।